186 मेहंदी खराब हो जाना, अनचाहा डर। देव साथ ही सामने की ओर इशारा करते हुए बार गर्ल को दिखाते हुए फिर से बोला, शराब के साथ शबाब का भी इंतजाम है। जिसे सुन लक्ष्य बुरी तरीके से उसे घूर के देख, फिर वह उसके कान को मोड़ते हुए बोला, ये जो तुम्हारी हरकतें हैं ना, लगता है मुझे तुम्हारी क्यूटी पाई को इसका वीडियो बनाकर भेजना चाहिए, फिर वह तुम्हें अच्छे से छोड़कर चली जाएगी, तब मजा आएगा जिसके लिए तुम पागल की तरह घूमते रहते हो। बोलो क्या मैं भेजूं तुम्हारा वीडियो बना? जिसे सुन देव डरते हुए बोला, तुम ब्रह्मचारी लड़के लगता है तुम बुरा मान गए। अरे रहो तुम ब्रह्मचारी बिना लड़कियों के पीछे घूमे अखंड सिंगल, लेकिन मुझे भी एक सिंगल लाइफ दे मारना चाहते हो। एक तो मेरी क्यूटी पाई वैसे भी मेरे पास नहीं आती। फिर वह मुंह बनाते हुए बोला, चलो तुम शबाब का मजा नहीं लेना चाहते, लेकिन डांस तो तुम्हें मेरे साथ करना ही होगा। इतना कह वो उसे डांस करने पर मजबूर करने लगा। वही कबीर सोफे पर बैठे अपने मोबाइल स्क्रीन को घूर रहा था, क्योंकि आयशा उसका फ़ोन रिसीव नहीं कर रही थी, जिसे देख उसका ऑरा सर्द हो जाता है। वह तुरंत मोबाइल में कुछ करता है, जिसके साथ उसके मोबाइल में सिंघानिया विला का सीसीटीवी फुटेज शो होने लगता है। कबीर आयशा के रूम का फुटेज देखने लगता है, जहां पर आयशा नहीं दिखी, जिसे देख उसकी आंखें सख्त हो जाती है। वह पूरे सिंघानिया विला का फुटेज ऑन कर देता है। तभी उसकी नज़र हाल वाली फुटेज पर जाती है, जिस पर वह क्लिक करता है। तभी उसकी नज़र आयशा जाती है, जो इस वक्त ग्रीन लहंगा पहने उसी से मैचिंग करता हुआ झुमका गले में कबीर का दिया हुआ पेंडेंट कैरी किए सोफे पर बैठ अपने हाथों को आगे बढ़ा उसमें मेहंदी लगा रही थी। डार्क ग्रीन लहंगे में इस वक्त आयशा काफ़ी ज़्यादा क्यूट एंड एलिगेंट लग रही थी। प्रेगनेंसी की वजह से आयशा का चेहरा इस वक्त काफ़ी ज़्यादा ग्लो करने लगा था। साथ ही उसके गाल हल्के चबी हो थोड़े गुलाबी से हो गए थे। कबीर एकटक आयशा को देखे जा रहा था, जिसे देख कबीर को आयशा के पाने की चाहत और भी ज़्यादा बढ़ रही थी। उसकी पकड़ वाइन की गिलास पर सख्त हो गई थी। तभी वह अपनी कोल्ड वॉइस में बोला, बस कल की बात है, उसके बाद तो तुम सिर्फ हो मेरे पास रहोगी। मेरी बहू की मजबूत कैद में तुम्हारी खुशबू को अपने अंदर इस तरह समान चाहता हूँ कि तुम कभी मुझसे दूर ना हो। प्रिंसेस, अब तुम सिर्फ मेरी बनकर मेरी रह जाओगी। फोन की स्क्रीन में आयशा की खूबसूरती देख सनक भरी आवाज में बोला, तुम्हें मैं इस दुनिया में खुद से छुपा लूंगा, तुम्हारा वजूद सिर्फ मुझसे बनकर रह जाएगा और मुझ पर ही खत्म हो जाएगा। इतना कह कबीर जुनून भरी नजरों से आयशा को देख अपनी फोन की स्क्रीन में देखने लगा। आयशा के चेहरे को अपने अंगूठे से शहला रहा था। वही सिंघानिया विला के हाल में आयशा इस वक्त मेहंदी लगा रही थी। तभी उसे महसूस होता है जैसे कोई उसे अपनी इंटेंस भरी नजरों से देख रहा है। वह अपना चेहरा ऊपर उठा हाल में अपनी नजरें घुमा देख रही थी। वहीं दूसरी तरफ कबीर भी आयशा की हरकतों को बड़ी गौर से देख रहा था। उसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। प्रिंसेस, तुम कभी नहीं जान पाओगी, तुम हमेशा मेरी नज़रों में कैद रहती हो प्रिंसेस। वही आयशा का ध्यान तब टूटा जब मेहंदी वाली बोलती है, मैम हो गई आपकी मेहंदी। जिसे सुन आयशा अपनी मेहंदी को देखने लगी। वह अपनी हैवी मंडी को देख सर्टिफाइड थी। वह खुशी से अपनी आगे पीछे में लगे मेहंदी को देख रही थी। तभी छवि आयशा की मेहंदी के साथ फोटो खींच बोली, ये ले मैंने तेरी फोटो खींच दी, अब तू इसे कबीर जीजू को भेज दे। जिसे सुन आयशा न समझी में छवि को देखी, जिसे समझ छवि उसे उसका फोन दिखाते हुए बोली, कबीर जीजू तुझे कम से कम 10 बार कॉल किया है, लगता है वह बहुत ज़्यादा तुझे मिस कर रहे हैं, लगता है उनसे एक दिन के लिए भी तुझसे जुदाई सही नहीं जाती, क्या लगाऊं मैं उनको फ़ोन। जिसे सुन आयशा अपना चेहरा हैरानी से ना में हिलाई। वह अपना फ़ोन लेने के लिए सोफे उठ अपना हाथ आगे बढ़ती है। तभी सोना हड़बड़ा उसे रोकते हुए बोली, आयशा ये क्या कर रही है, तेरी मेहंदी खराब हो जाएगी, फिर यह बात अच्छी नहीं होती कि दुल्हन की मेहंदी खराब हो। लेकिन सोना अपनी बात पूरी कर पाती है। आयशा की मेहंदी हल्की सी खराब हो चुकी थी, क्योंकि आयशा सोफे उठने की जल्दी में अपने लहंगे को पकड़ लिया था, जिसे देख सोना अपने होठों पर हाथ रख लेती है। ये तो अपशगुन हो गया, मम्मा ने बताया था कि दुल्हन के हाथों की मेहंदी नहीं बिगड़नी चाहिए। वही आयशा हैरानी से अपने हाथों में लगी मेहंदी को देखती है, जिसकी हथेली की मेहंदी बिगड़ चुकी थी। तभी मेहंदी वाली ने बोला, अरे यह आपने कैसे बिगाड़ा लिया, मैंने इसी में तो दूल्हे का नाम लिखा था। जिसे देख आयशा का अब चेहरा रोने जैसा हो गया था। वही छवि जो सामने हैरानी से खड़ी थी, वह आयशा के पास जा बोली, सॉरी यार, इसे मैंने जानबूझकर नहीं किया। फिर वह सोन की तरफ देखा बोली, और सोना ये तू क्या पुरानी टिपिकल बातें बोल रही है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। नहीं मैम, यह आपकी फ्रेंड ने सही बोला, मेहंदी बिगड़ना अच्छी बात नहीं होती है।
और मैंने कई जगह मेहंदी लगाई है और एक बार एक लड़की की मेहंदी बिगड़ गई थी तो पता क्या हुआ था, उसकी शादी अचानक शादी वाले दिन टूट जाती है और उसी दिन लड़के की कार एक्सीडेंट से मौत हो गई थी। जिससे सुन आयशा घबरा जाती है और उसकी सांसें तेज चलने लगती है। नहीं मेरे आशु को कुछ नहीं हो सकता। इतना कह वो गहरी गहरी सांस लेने लगी और अचानक से सोफे पर गिर जाती है, जिसे देख सोना और छवि दोनों आयशा की तरह भागी। वही कबीर जो आयशा को कब से फोन की स्क्रीन में देख रहा था, आयशा की ऐसी हालत देख वह तुरंत अपनी जगह से उठ वह क्लब से बाहर जाने को होता है, जिसे देख लक्ष्य और देव कबीर को रोकते हुए बोले, बॉस, बिग ब्रो आप कहाँ जा रहे हैं? अभी तो पार्टी स्टार्ट हुई है और बैचलर पार्टी आपकी है ना कि हमारी। इतना कह वो कबीर की ओर बढ़ा, लेकिन कबीर अपनी जलती हुई नजरों से उन दोनों को देखा, जिसे देख वह दोनों अपनी जगह डर से ठिठक जाते हैं। कोई कितना भी स्ट्रांग हो लेकिन उनका ऑरा कबीर के आगे नहीं टिक पाता था। उनके लिए कबीर की एक नज़र ही काफ़ी थी। डर से कांपने के लिए वह अपने कदम पीछे ले लेते हैं। वही कबीर तेज कदमों से क्लब की बाहर की ओर आ जाता है। वह कुछ ही देर बाद पर्सनल लिफ्ट से अपने पर्सनल पार्किंग में आ अपनी लैम्बोर्गिनी में बैठ फुल स्पीड में चला सिंघानिया विला के लिए हवा से बातें करते हुए निकाल देता है। वही सिंघानिया विला में आयशा को इस तरह पैनिक करता देख सोना उसे संभालते हुए बोली, आयशा तू घबराहट रही है, शायद मैंने ही कुछ गलत सुना है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। वही सुहाना जो कुछ काम से आयशा के पास आ रही थी, वह तुरंत दौड़ के उसके पास जा हड़बड़ा बोली, बच्चा आपको क्या हुआ, आपको इतने पसीने क्यों आ रहे हैं? आयशा अपनी मॉम को देखता है। आयशा अपने रूंधे गले से बोली, मॉम मेरी मेहंदी। जिसे सुन सुहाना हैरानी से आयशा की मेहंदी देखी जो हथेलियों से हल्की बिगड़ चुकी थी। तो क्या हुआ बच्चा, इसे दोबारा सुधार वालों। लेकिन मॉम सब कह रहे हैं मेहंदी खराब होना अच्छी बात नहीं, कहीं आशू को कुछ हो गया। जिसे सुन सुहाना उसके सर पर चपत लगा बोली, ऐसी कोई बात नहीं है, वो सब पुरानी बातें हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। जिसे सुन आयशा अपनी मॉम को यकीन भरी नजरों से देख बोली, सच्ची मॉम? हाँ मेरा बच्चा बिल्कुल सच्ची। फिर वह मेहंदी वाली की तरफ है इशारा कर बोली, इसे दोबारा सुधार के लगाओ। जिसे सुन मेहंदी वाली अपना सर हिला देती है। वही सोना बोली, हाँ आयशा ऐसा तू इतना घबरा क्यों रही है, आंटी बिल्कुल सही बोल रही है। तभी छवि अपनी दोनों कानों को पकड़ बोली, Ayesha I am so sorry यार, मेरी वजह से तेरी मेहंदी खराब हो गई। सभी मुझे सही कहते हैं, मैं सबके लिए अपशगुन हूँ, तभी तो देखना मैं तेरी मेहंदी खराब कर दी। कबीर के चेहरे पर कोई एक्सप्रेस नहीं आता। वह इस तरह उसे अपनी ठंडी नज़रों से देखा, उसके चेहरे की एकदम करीब जा उसके बालों को कानों के पीछे कर उसकी फोटो के खिलाफ बुद्ध बताया, प्रिंस तुम मेरी हो, तुम्हारी हर एक पल, तुम्हारी हर एक चीज़ पर मेरी नज़र होती है। 187 Romantic Kabir, romance in air, romance in air. तभी सुहाना छवि के कान में मोड़ते हुए बोली, क्या कहा तुमने, आजकल की बच्ची भी ना, किसने कहा तुम्हें तुम अपसुगनी हो। वही छवि अपने कान पकड़ बोली, आह आंटी दर्द हो रहा है, प्लीज छोड़ दीजिए। खबरदार तुमने ऐसी फालतू बातें की। तभी आयशा अपने आंसू पोंछ बोली, हाँ मॉम ये कुछ ज़्यादा बोल रही है, इसे और मारो, इसकी वजह से मेरी मेहंदी खराब हुई। कुछ देर बाद आयशा अपने रूम में थी। वह अपनी मेहंदी को देख रही थी जो अब सूख चुकी थी। आयशा बालकनी में चांद की रोशनी में खड़ी थी। इस वक्त आयशा का दूध सा गोरा बदन दमक रहा था। ऊपर से आयशा ने गहरी हरे रंग की लहंगा पहना हुआ था जो उसकी खूबसूरती को और भी निखार रहा था। तभी कोई सख्त हाथ आयशा की नाजुक खुली कमर को अपने बाहों के घेरों में कैद कर लेता है, जिसे महसूस कर आयशा के चेहरे में मुस्कुराहट आ जाती है। वह बिना पीछे मुड़े बोली, आशु मेरी मेहंदी कैसी लग रही है? जिसे सुन कबीर अपना चिन आयशा के कंधों पर रख रब करते हुए अपने होंठ वहां पर रख चूमते हुए सर्द आवाज में बोला, इस मेहंदी की वजह से तुमने आज कीमती आंसू बहाए। तुम्हें पता है ना तुम्हारी आंसू मेरे लिए कितनी कीमती है, तो फिर क्यों? जिसे सुन आयशा अपनी आंखें बड़ी कर पीछे मुड़ कबीर को देखी, जहां कबीर अपनी ठंडी नजरों से उसे ही देख रहा था। आयशा कबीर को देखा बोली, आशु तुम क्या कहना चाहते हो, मैं समझी नहीं। यही कि तुम्हें इस यूजलेस मेहंदी की वजह से आज रो रही थी। आयशा अपनी आंखें बड़ी कर बोली, ये तुम्हें कैसे पता चला? कबीर बिना किसी इमोशन के बोला, मैंने कहा था ना प्रिंसेस, मेरी नज़रें हर वक्त तुम पर रहती है। जिसे सुन आयशा ना समझी में उसे देखी। तभी कबीर उसके चेहरे को अपने दोनों हाथों से पकड़ उसके गालों को अपने अंगूठे से रब करते हुए बोला, मुझे समझने की कोशिश मत करो, तुम उतना ही उलझ जाओगी। उसी तरह आयशा भी कबीर की आंखों में देख अजब से इमोशनल लिए बोली, समझाओ मुझे आशु, मैं तुम्हें समझना चाहती हूँ। इतना कह वो अपने हाथ कबीर के चेहरे पर ले जा उसके बियर्ड गालों को रब करने लगी।
जिसे महसूस कर कबीर अपनी आंखें मूंद आयशा की नाजुक हाथों को अपने होठों से चूमता। तभी कबीर के चेहरे के भाव अजीब से हो जाते हैं, जैसे इरिटेटिंग टाइप के। वह कठोर लहजे में बोला, what the hell. इतना कह वो अपने हाथ आयशा की गलों से हटा आयशा की उन नाजुक हाथों की मेहंदी लगी कलाइयों को पकड़ लेता है। What the bloody hell, ये क्या बकवास चीज़ है। इस वक्त कबीर के चेहरे पर झुंझुनाहट महसूस हो रही थी, क्योंकि उसे मेहंदी का टच और स्मेल पसंद नहीं आया था। कबीर के रिएक्शन देख पहले तो आयशा को बहुत हंसी आ जाती है, लेकिन तभी उसे महसूस होता है कि उसकी कलाइयों की मेहंदी खराब हो रही है। तभी अचानक बहुत जोरों से रोते हुए कबीर के हाथ झटक खुद की बिगड़ी हुई मेहंदी को देख गुस्से से कबीर को देखा, बोली, तुमने मेरी मेहंदी भी खराब कर दी। ए आज सब मेरी मेहंदी बिगाड़ने के पीछे पड़े हुए। इतना कह वो अपनी मेहंदी को देख रोने लगी। वही कबीर जो अचानक आयशा के यूं हाथ झटक का देने से उसकी आंखें दर्द हो चुकी थी। आयशा को इस तरह रोता हुआ देखा उसका ऑरा और भी ज़्यादा डरावना हो जाता है। उसके लिए सबसे बड़ी वीक पॉइंट यही थी कि उसकी प्रिंसेस कभी ना रोए। उसे आयशा का रोना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। तभी कबीर अपनी सर्द आवाज़ में बोला, प्रिंसेस स्टॉप क्राइंग। लेकिन आयशा कबीर की बातें सुन और भी ज़्यादा जोरों से रोते हुए अपने हाथों को देख बोली, तुमने मेरी मेहंदी खराब कर डांट रहे हो। वह रोते हुए अपने भराए गले से बोल रही थी। तभी कबीर आयशा के एकदम करीब जा उसकी मेहंदी लागे हाथों को पकड़ बोला, अगर तुमने अब रोया तुम्हारी पूरी मेहंदी खराब कर दूंगा। जी से सुन आयशा अपनी आंखें बड़ी कर अपनी गीली आंखों से उसे देखी। मैंने कहा चुप हो जाओ, स्टॉप क्राइंग। कबीर की डांट सुन आयशा अपने रूंधे गले से बोली, तुम मेरी मेहंदी खराब करोगे। जिसे सुन कबीर उसी तरह सख्त लहजे में बोला, हाँ अगर तुम रोना बंद नहीं करोगी। इतना कह वो उसके गालों से आंसुओं को पोंछ देता है। तभी आयशा रोते हुए बोली, ए तुम बहुत ज़्यादा गंदी हो प्रिंसेस, मैं तो उससे भी ज़्यादा बुरा हूँ, तुम मुझे अच्छे से जानती कहाँ हो। इतना कह वो उसे अपनी गोद में उठा लेता है और अपने कदम बैग की ओर बढ़ा देता है। वही आयशा इस बात से अनजान थी, उसकी मेहंदी कब की सूख चुकी थी और कबीर ऐसे पकड़ते से अब उसकी मेहंदी नहीं बिगड़ने वाली थी। उल्टा उसकी मेहंदी झड़ उसकी मेहंदी की रंगत दिख रही थी, जो काफ़ी गड़े रंग की थी, जो उसकी दूध सी गोरी कलाई में और उभर के दिख रही थी।
वही आयशा कबीर के चेहरे को एकटक देख रही थी। कबीर उसकी आंखों में देखते हुए बोला, इस तरह क्या देख रही हो और तुमने मेहंदी क्यों लगाई? तुम्हें पता है मेहंदी कितनी ठंडी होती है, जिससे प्रेग्नेंट वुमेन को उसे यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि उससे बच्चे को ही इफेक्ट होता है। जिसे सुन आयशा अपनी आंखें नीचे कर बोली, वह हमारी शादी थी और शादी कौन सा बार बार होने वाली है, इसलिए मैंने फिर वह हैरानी से कबीर को देख बोली, आशु क्या तुम्हें हमारे बच्चे की फिक्र है? जिसे सुन कबीर के कोल्ड चेहरे पर कोई एक्सप्रेशन नहीं आते। वही आयशा कबीर के चेहरे के हर एक इमोशंस को जानना चाहती थी। बोलो ना आशु। तभी कबीर आयशा को आराम से बेड पर बैठा खुद भी उसके बाजू में बैठ आयशा के बालों को कंधों से पीछे कर उसके कान के झुमके को आराम से निकालते हुए बोला, मैंने कहा ना प्रिंसेस, मेरे लिए तुमसे ज़्यादा कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। जिससे सुन आयशा का चेहरा मायूस हो जाता है। वह कबीर का हाथ पकड़ उसे देख बोली, आशु ये तो हमारा बच्चा है, तुम्हारा अंश, तुम्हारा खून, तो फिर इतना कि वह अपनी बात अधूरी छोड़ कबीर के राइट हाथों को अपने दोनों हाथों में पकड़ उभरे हुए पेट पर रख सहलाने लगती। वह बिना कबीर से अपनी नजरें हटा उसे एक टक देख बोली, फील अ बेबी, अब तो ये काफ़ी ग्रो भी हो गया है। लेकिन कबीर के चेहरे पर कोई इमोशन न देख आयशा का चेहरा में मायूस हो जाता है। तभी कबीर अपने हाथ वहां से हटा अपनी जगह से उठ आयशा की इयरिंग को नाइट स्टैंड पर रख वॉशरूम की ओर चला जाता है, जिसे देख आयशा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वह अपने आंसू को पोंछ अपने पेट को देख बोली, टेंशन मत लो बेबी, एक दिन ऐसा आएगा कि आपके डेडा सबसे ज़्यादा आपसे प्यार करेंगे। तभी कबीर कुछ देर बाद वॉशरूम से बाहर आता है। इस वक्त कबीर ने अपना ब्लेजर वॉशरूम में उतर रख दी थी। वह सिर्फ इस वक्त ब्लैक शर्ट और ब्लैक पेंट में था, साथ ही 3 बटन खुले थे जो उसे हॉट और चार्मिंग लुक दे रहे थे। साथ ही कबीर के हाथों में एक वेटेड वाइट टॉवल था। तभी कबीर आयशा की तरफ आता है, जिसे देख आयशा गुस्से से अपना चेहरा मोड़ बोली, अब तुम मेरे पास क्यों आ रहे हो? जाओ मेरे रूम से, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी और ना ही तुम्हें देखना है, क्योंकि तुम मेरी बेबी को नहीं पसंद करते हो, इसलिए मैं भी तुम्हें पसंद नहीं। तभी कबीर अचानक से उसके बाजू को पकड़ एक झटके के साथ उसे अपने सामने की ओर कर नीचे झुक उसकी थुली को पकड़ अपने होंठ उसके होंठ से ठीका उसे फोर्सली किस करने लगता है।
जिसे महसूस कर आयशा अपनी आंखें बड़ी कर कबीर को देखी, लेकिन तभी आयशा तुरंत होश में आ कबीर की पकड़ में छटपटाते हुए खुद को छुड़ाने की कोशिश करती है, लेकिन कबीर की पकड़ मजबूत थी। वह उसके होठों को अपने होठों भर उसे चुमते हुए काटे जा रहा था, जिससे आयशा दर्द से कराह उठी। उसकी पकड़ कबीर की बाजू पर काश गई। तभी कबीर आयशा को ले बेड पर आ जाता है। आयशा को अपने नीचे सुला उसे अपनी भारी भरकम शरीर के नीचे छुपा लेता है, लेकिन उसने आयशा पर अपना भार नहीं दिया था। वह अब पैशनेट हो आयशा को किस करने लगा था। वही आयशा अब उसे खुद से दूर नहीं कर रही थी। वह बस एक टक कबीर की नीली आंखों में देख उसकी बालों में अपने हाथ फंसा चला रही थी। तभी कबीर के हाथ आयशा की खुली कमर को सहलाते हुए ऊपर की ओर बढ़ जाते, जिसे महसूस कर आयशा की सांस गहरी होने लगती है। तभी कबीर के हाथ आयशा के उभरे हुए अंग पर आ अपनी हरकतें करने लगते, जिससे आयशा की मदहोश कर देने वाली आवाज़ कबीर के होठों के अंदर दब के रह जाती है, लेकिन उसके नाखून कबीर की गले को स्क्रैच कर रही थी। तभी कबीर अपने हाथ पीछे की ओर पर ले जा आयशा की बैक पर ले जाते हुए उसकी नेक बैक को सहलते हुए उसकी ब्लाउज की डोरियों को खोल देता है, जिसे आयशा की ब्लाउज लूज हो जाती है। कुछ ही देर में आयशा को उसकी ब्लाउज से आज़ाद कर नीचे फ्लोर पर गिरा देता है, जिससे आयशा खुद में सिमट जाती है। शर्म की हया से खुद को अपने दोनों हाथों से अपनी आगोश में समा लेती है, जिसे देख कबीर उसके दोनों हाथों को पकड़ अपने हाथों में उलझा बैक पर दबा उसे पेशेंट किस करते हुए उसके होठों को छोड़ अब उसकी थोड़ी चीन पर आ पैशनेट किस कर अपने बाइट के निशान दे रहा था, जिससे आयशा डर से सिसक उठी। उसकी पकड़ बेडशीट पर कस चुकी थी। कबीर उसके हो लास्ट स्मूच के साथ छोड़ उसके चिन को चूम कॉलर बोन से हो कब उसके क्लीवेज पर प्यार करते हुए अपने निशान बना नीचे की ओर बढ़ जाता है, जिसके साथ आयशा सिसकियां भी उतनी ही तेजी से बढ़ने लगी। तभी कबीर अपने हाथ ले जा उसके लहंगे की डोरी को खोल कुछ ही देर में उन सभी को नीचे फ्लोर पर गिर चुका। वही आयशा खुद में सिमट कबीर में बुरी तरह खो चुकी थी। तभी कबीर अचानक से आयशा के ऊपर से उठ जाता है। आयशा से दूर हो उसे देखने लगता है, जो अपनी आंखें मूंदे कबीर के एहसास में अभी भी खोई हुई थी।
वही आयशा कबीर को महसूस ना कर अपनी आंखें खोल सामने देखी, जहां कबीर उसे एकटक देख रहा थी, जिसे देख आयशा ना समझी में कबीर को देखी। उसे समझ नहीं आया कि वह उसे दूर क्यों हुआ। तभी कबीर आयशा को ब्लैंकेट से ढक देता है, जिसे देख आयशा बोली, क्या हुआ आशु? 188 you want me princess. Kabir उसके हो लास्ट स्मूच के साथ छोड़ उसके चिन को चूम कॉलर बोन से हो कब उसके क्लीवेज पर प्यार करते हुए अपने निशान बना नीचे की ओर बढ़ जाता है, जिसके साथ आयशा सिसकियां भी उतनी ही तेजी से बढ़ने लगी। तभी कबीर अपने हाथ ले जा उसके लहंगे की डोरी को खोल कुछ ही देर में उन सभी को नीचे फ्लोर पर गिर चुका। वही आयशा खुद में सिमट कबीर में बुरी तरह खो चुकी थी। तभी कबीर अचानक से आयशा के ऊपर से उठ जाता है, आयशा से दूर हो उसे देखने लगता है, जो अपनी आंखें मूंदे कबीर के एहसास में अभी भी खोई हुई थी। वही आयशा कबीर को महसूस ना कर अपनी आंखें खोल सामने देखी, जहां कबीर उसे एकटक देख रहा थी, जिसे देख आयशा ना समझी में कबीर को देखी। उसे समझ नहीं आया कि वह उसे दूर क्यों हुआ। तभी कबीर आयशा को ब्लैंकेट से ढक देता है, जिसे देख आयशा बोली, क्या हुआ आशु? जिसे सुन कबीर आयशा को देख अपनी डीप वॉइस में बोला, you want me princess. जिसे सुन आयशा का चेहरा शर्म से जलने लगता है। वो शर्म से अपना चेहरा पिलो में छुपा लेती है। तभी कबीर सामने नाइट स्टैंड पर रखा वेटेड वाइट टॉवल उठा आयशा के पास लेकर आता है। आयशा के करीब जा उसकी बाजू से पकड़ अपने करीब कर बाहों में समा उसके चेहरे के ऊपर उठा गीले टावल से आयशा का चेहरे को पोंछने लगता है। आज आयशा अपने चेहरे पर ब्यूटिशियन से मेकअप कराया था, लेकिन प्रेगनेंसी की वजह से सिर्फ लाइट मेकअप किया था जो उसके लहंगे के साथ मैच हो सके। लेकिन आयशा ने अभी तक उस मेकअप को रिमूव नहीं किया था, जिसे कबीर अब उस गीले टॉवल से आयशा के चेहरे को अच्छे से पोंछ मेकअप को क्लीन कर रहा था, जिसे अब आयशा का गुलाबी चेहरा नजर आने लगा था, जिससे वह और ज़्यादा क्यूट लग रही थी। साथ ही कबीर की कुछ देर पहले की हरकत की वजह से भी आयशा का चेहरा और भी ज़्यादा गुलाबी हो ब्लाजे कर रहा था। साथ ही आयशा की घनी पलकें शर्म से इस वक्त झुकी हुई थी। वही कबीर की नीली आंखें मानो आयशा के गुलाबी चेहरे पर टिक सी गई थी। कबीर उसके गालों को अपने अंगूठे से रब कर हल्का झुक उसके ईयरलोब के पास जा सेडक्टिव वॉइस में बोला, princess why are you looking so cute, I want to eat your pink strawberry cheeks. जिसे सुन आयशा की पकड़ कबीर की शर्ट पर कस जाती है।
तभी कबीर उसके गुलाबी होठों को चूम धीरे से उसके गुलाबी गालों पर आ वाइट कर लेता है, जिससे आयशा दर्द से करहा अपनी आंखें खोल कबीर को घूरते हुए देखी, जिसके चेहरे पर इविल स्माइल थी। Princess you are so soft, that's why I can't control. Ayesha कुछ पल कबीर को घूर अपनी पलकें शर्म से नीचे झुका लेती है, लेकिन कबीर की नज़रें तो आयशा के गुलाबी चेहरे से हो कहीं और ही चली जाती है। अचानक जब उसकी नज़र चेहरे से नीचे हो क्लीवेज पर जाती है तो ठहर सी जाती है। वही आयशा जब कबीर की कोई हरकतें न महसूस कर इस तरह रुका हुआ देख अपनी नज़र ऊपर उठा कबीर को देखी, लेकिन कबीर की नज़रें अपने चेहरे पर न पा कहीं और पर देख वो उसकी नज़रों को फॉलो कर नीचे देखी, जिसे देख उसकी आंखें बड़ी हो जाती है। उसे एहसास होता है इस वक्त उसके कपड़े शरीर पर तो अब नहीं थे जिन्हें कबीर ने पहले ही, जिसे सोच भर वह तुरंत खुद को ढक चीखते हुए बोली, बेशर्म इंसान। जिसे सुन कबीर अपनी नजरें ऊपर उठा उसे घूरा। प्रिंसेस ये क्या है? कुछ देर पहले तुम खुद मेरे करीब आने के लिए तड़प रही थी और अब खुद को यूं छुपाना जबकि तुम जानती हो ये सब बेकार है, क्योंकि मैं तुम्हें अपने पास कई तरीके से देख महसूस किया हुआ है। उससे आगे कुछ कहता आयशा कबीर की होठों पर हाथ रख देती है। बस आशु, तुम सही में निहाती बेशर्म हो, तुम्हें बिल्कुल शर्म नहीं है, अपनी बेबी के सामने ऐसे बोलते हो, वह भी सुन रहा है। जिसे सुन कबीर आयशा को घूरने लगा। कबीर आयशा जलती हुए नजरों से देख सर्द आवाज में बोला, ये बेबी कौन है? वही कबीर के चेहरे के भाव बदलते हुए देखे उसे महसूस हो जाता है कि कबीर कुछ गलत समझ रहा है, जिसे देख वो बोली, बेबी कोई और नहीं, हमारा बच्चा जो मेरे पेट में है, और वह हमारी बातें सब सुनता है, और तुम्हें पता है एक महीने बाद वह मूवमेंट भी करेगा, मॉम ने बताया था और डॉक्टर ने भी कि वह किक करेगा। मेरी रह एक बातों से। वही आयशा को बच्चे के बारे में बोलते वक्त इतना खोया हुआ देख उसकी पकड़ आयशा पर कस जाती है, जिसे महसूस कर आयशा कबीर के पकड़ में कसमस आते हुए बोली, ओफो आशु क्या कर रहे हो? फिर वह खुद को ढक बोली, मुझे ठंड लग रही है। वह कबीर से दूर हो ब्लैंकेट को खींच खुद को कवर करने की होती है, जिसे देख कबीर उस पर अपनी पकड़ मजबूत कर अपनी शर्ट को उतार आयशा को पहना देता है। आयशा कबीर के इस हरकत को बड़ी गौर से देख रही थी। उसे कबीर की शर्ट से मेनली फ्रेगनेंस आ रही थी। इस वक्त कबीर शर्टलेस अपने सिर्फ ब्लैक पेंट में था, तो वही आयशा भी इस वक्त कबीर की ब्लैक शर्ट में थी। तभी कबीर पीछे से आयशा को अपनी बाहों में समा लेता है और उसी तरह बेड पर लेट जाता है। इस वक्त आयशा की पीठ कबीर की स्ट्रांग चेस्ट से चिपकी हुई थी। अपने हाथ को आगे बढ़ा नाइट स्टैंड से लाइट को बंद कर देता है और उसी तरह आयशा को अपनी बाहों में समा लेटा रह कबीर बिना किसी डर और झिझक के सर्द आवाज में बोला, we are already married princess, कोई कुछ भी नहीं कहेगा। वो तो मैं तुम्हारी स्टूपिड जिद की वजह से तुमसे अलग था, वरना तुम मेरे पास कब की आ चुकी होती। आयशा और करीब हो बोली, मैं कल के लिए थोड़ी घबरा रही हूँ, कल सब अच्छे से होगा ना? वही कबीर उसी तरह अपना चेहरा आयशा के चीन में छुपा डीप वॉइस में बोला, हम प्रिंसेस, तुम्हें मेरा होने से अब कोई भी नहीं रोक सकता, यहाँ तक तुम भी नहीं। तुम शुरू से सिर्फ मेरी थी, अब मेरी होने जा रही हूँ पूरी तरीके से। वही कबीर की बातें सुन आयशा के चेहरे के एक्सप्रेशन अजीब से हो जाते हैं। वह अपना मुंह बनाते हुए बोली, आशु तुम ऐसी वियर्ड बातें करते हो, मुझे तो तुम्हारी बातों से ही ज़्यादा डर लगता है। जिसे सुन कबीर के चेहरे पर कोई भाव नहीं आते, वो आयशा के ईयरलोब को बाइट कर लेता है। तभी कबीर आयशा पे अपनी पकड़ टाइट करते हुए बोला, प्रिंसेस एक बात तुम हमेशा याद रखना, तुम सिर्फ मेरी हो और तुम्हारा ध्यान सिर्फ मुझ पर होना चाहिए। तुम मुझसे ज़्यादा किसी को नहीं चाह सकती, यहाँ तक अपने उसे बच्चों को भी नहीं, वरना। इतना कह कबीर अपनी बातें वर्निंग के साथ छोड़ देता है। वही कबीर की ऐसी अजीब सी बातें सुन आयशा घबराते हुए कबीर की तरफ अपना चेहरा कर आयशा हैरानी से बोली, आशु तुम क्या कह रहे हो, वह तुम्हारा भी बच्चा है। जिसे सुन कबीर डार्क वॉइस में बोला, प्रिंसेस मैंने कहा ना, मेरे लिए सिर्फ तुम इम्पोर्टेंट रखती हो, ये बात तुम हमेशा याद रखना। तुम्हें जो चाहिए मैं हमेशा तुम्हें वह दूंगा, लेकिन मुझे सिर्फ तुम चाहिए, सिर्फ तुम, उसके अलावा कुछ भी नहीं, क्योंकि कबीर कपूर के पास सब कुछ है। आयशा घबरा कबीर को देखा बोली, आशु अब तुम्हारी यही बातों की वजह से मुझे और भी ज़्यादा डर लगता है। कबीर के ठंडे चेहरे पर कोई इमोशन नहीं आते, वह इसी तरह अपना चेहरा आयशा के सीने पर रख अपनी आंखें मूंद लेता है। वही आयशा सीलिंग को देखती है। उसकी नींद कबीर की बातों से उड़ चुकी थी, जिसे महसूस कर कबीर बोला, सो जाओ प्रिंसेस, कल तुम्हें जल्दी उठना है।
वरना तुम्हारी आंखों के नीचे डार्क सर्कल हो जाएंगे। फिर मत रोना कि तुम दुल्हन की गेटअप में अच्छी नहीं लग रही। जी से सुन यहाँ अपनी आंखें भींच कबीर के बाजू पर अपनी पकड़ मजबूत करते हुए बोली, आशु तुम ऐसे क्यों हो, तुम इतने अजीब क्यों हो? इतना कह अपनी आंखें मूंद लेती है। लेकिन कबीर सब सुन रहा था। वो वैसे ही आयशा के सीने में अपना चेहरा छुपाए शांत था। सिंघानिया विला का सर्वेंट क्वार्टर। सोना अपने रूम में इस वक्त वही कपड़े में थी जो उसने मेहंदी में पहना हुआ था। ग्रीन कलर का कुर्ती और ग्रीन कलर की प्लाजो जिसमें बारीकी से काम किया हुआ था, जो उसकी सांवले रंग पे फब रहा था। सोना उन्हें इस वक्त नहीं उतरी थी क्योंकि उसके हाथों में मेहंदी लगी थी। वह मेहंदी को देख मुस्कुरा रही थी। क्या मैं उनको अपनी मेहंदी की फ़ोटो भेजूं? नहीं, मैं उनके लिए सरप्राइज रखूंगी। इतना कहे वह अपने बैग की ओर बढ़ जाती है। तभी उसे कुछ अजीब सी गिरने की आवाज़ आती है, जिसे सुन सोना अपनी जगह जम सी जाती है। तभी आवाज़ तेज होती जाती है। सोना को लगता है कहीं कोई चोर तो नहीं आ गया। तभी उसकी नज़र सामने बालकनी पर जाती जहां कोई लंबा चौड़ा शख्स लखराते हुए अंदर आ रहा था, जिसे देख सोना घबरा सी जाती है। सोना तुरंत सामने कुछ ढूंढने लगती है। तभी उसकी नज़र सामने रखी कांच की जग पर जाती है, जिसे उठा वो बालकनी की ओर बढ़ जाती है। जैसे ही उस शख्स पर वह हमला करने को होती है, तभी दो लंबे हाथ आ सोना के हाथों को पकड़ लेता है, जिसे देख सोना चिल्लाने को होती है। तभी वह शख्स सोने की कमर को पकड़ उस जग को ले साइड के टेबल पर रख सोना के होठों को अपने सख्त होठ से दबा देता है, जिसे सोना शौक हो जाती है। 189 देव किस सोना। सिंघानिया विला का सर्वेंट क्वार्टर। सोना अपने रूम में इस वक्त वही कपड़े में थी जो उसने मेहंदी में पहना हुआ था। ग्रीन कलर का कुर्ती और ग्रीन कलर की प्लाजो जिसमें बारीकी से काम किया हुआ था, जो उसकी सांवले रंग पे फब रहा था। सोना उन्हें इस वक्त नहीं उतरी थी क्योंकि उसके हाथों में मेहंदी लगी थी। वह मेहंदी को देख मुस्कुरा रही थी। क्या मैं उनको अपनी मेहंदी की फ़ोटो भेजूं? नहीं, मैं उनके लिए सरप्राइज रखूंगी। इतना कहे वह अपने बैग की ओर बढ़ जाती है। तभी उसे कुछ अजीब सी गिरने की आवाज़ आती है, जिसे सुन सोना अपनी जगह जम सी जाती है। तभी आवाज़ तेज होती जाती है। सोना को लगता है कहीं कोई चोर तो नहीं आ गया। तभी उसकी नज़र सामने बालकनी पर जाती जहां कोई लंबा चौड़ा शख्स लखराते हुए अंदर आ रहा था, जिसे देख सोना घबरा सी जाती है। सोना तुरंत सामने कुछ ढूंढने लगती है। तभी उसकी नज़र सामने रखी कांच की जग पर जाती है, जिसे उठा वो बालकनी की ओर बढ़ जाती है। जैसे ही उस शख्स पर वह हमला करने को होती है, तभी दो लंबे हाथ आ सोना के हाथों को पकड़ लेता है, जिसे देख सोना चिल्लाने को होती है। तभी वह शख्स सोने की कमर को पकड़ उस जग को ले साइड के टेबल पर रख सोना के होठों को अपने सख्त होठ से दबा देता है, जिसे सोना शौक हो जाती है। लेकिन सोना उस एहसास को पहचान जाती है कि वह कौन है। वो शख्स अब सोना को अपनी गोद में उठा रूम के अंदर बैग के पास ले आता है, जिससे देव का चेहरा सोना को साफ नजर आने लगा था। देव उसी तरह सोना में खोए हुए उसे किस किया जा रहा था, लेकिन तभी सोना को कुछ अजीब सा लगता है, जिसे महसूस कर उसकी आंखें छोटी हो जाती है और वो देव के होठों पर बड़ी बेरहमी काट लेती है, जिसे देख देव कराहते हुए सोना को छोड़ सिसकते हुए बोला, आह क्यूटी पाई, तुम कब से जंगली बिल्ली बन गई। वही सोना भी देव को घूरते हुए बोली, तो आप भी कब से दारू पीने लगे और बेवड़े बन गए। जिसे सुन देव अपनी आंखें बड़ी कर सोना को देख खुद को संभाल ऐसे दिखाने की कोशिश कर रहा था। उसने कुछ भी नहीं किया, सोना झूठ बोल रही है। वही सोना देव को घूर के देख अपने होंठ साफ कर अजीब सा मुंह बना रही थी, जैसे उसको उल्टी हो जाएगी। उसे देव की दारू की स्मेल और टेस्ट अपने मुंह में आ रही थी। वही देव सोना को इस तरह मुंह बनाते हुए देख बोला, क्यूटी पाई, तुम इस तरह मुंह क्यों बना रही हो? जिसे सुन सोना देव को घूरते हुए देख अपने नाक को मेहंदी लागी हाथों से ढक बोली, अहे देव जी, आपने कितनी पी? सोना का सवाल सुन देव प्यारा सा चेहरा बनाते हुए पाउट कर अपने हाथों की उंगली निकाल गिनते हुए बोला, 1 2 3। वही सोना अपनी आंखें बड़ी कर बोली, क्या आपने 3 गिलास दारू पी है? जिसे सुन देव अपना चेहरा ऊपर उठा अपना चेहरा न में हिला बोला, नहीं तो। तभी देव खुश हो बोला, मैंने तो पूरे की पूरी 4 बोतल पी है। जिसे सुन सोने की आंखें बड़ी हो जाती है। वह अपना माथा पकड़ बोली, हाय मेरी माँ, ये क्या सुन रही हूँ। जिसे सुन देव घबराते हुए बोला, कहाँ है सासू माँ, कहाँ है? इतना कह वह सोना के पीछे जा छुप गया। वही देव की ऐसी हरकतें देख सोना हंसते हुए बोली, आप माँ से डरते? जिसे सुन देव अपना सीना तान खड़े हो बोला, नहीं, मैं सासू माँ से क्यों डरूं भला। फिर वह सोना को घूरते हुए बोला, और तुम्हारी माँ कहाँ है?
जो तुम बोल रही हो माँ। जिसे सुन सोना अपने माथे पर हाथ मार बोली, वह तो मैं ऐसी बोल रही थी, आपकी हरकत से परेशान होकर बोली, लेकिन आप तो डर गए, क्या आप मेरी माँ से डरते हो? जिसे सुन देव अपना चेहरा ना में हिला बोला, मैं क्यों डरूं सासू माँ से जबकि वह मुझसे डरती है। जिसे सुन सोना मुंह बना लेती। तभी देव सोना के पीछे जा उसे पीछे से अपनी बाहों में भर लेता है, जिसे देख सोना खुद से देव को दूर करते हुए बोली, आह क्या कर रहे हैं, दूर हटिए, आपसे बियर की पूरी बदबू आ रही है। लेकिन देव सोना की कमर पर अपनी पकड़ मजबूत कर बोला, नहीं मैं नहीं हटूंगा, मैं तो इसी तरह तुम्हें अपनी बाहों में रात भर सोना चाहता हूँ। फिर वह सोने की कमर पर अपनी पकड़ टाइट कर उसे एक झटके से अपनी ओर करता है, जिस सोना सीधी देव के सख्त सीने से जा लगती है। तभी देव अपना चेहरा नीचे कर शिकायत भरे लहजे में बोला, तुम बहुत बुरी हो, तुम मुझे हमेशा खुद से दूर करने के बहाने ढूंढती हो, मुझे कभी भी अपने करीब नहीं आने देती। जी से सुन सोना अपना चेहरा ऊपर की ओर उठा हैरानी से देव को देखी जो उसी को देख रहा था। तभी देव दोबारा से अपने होंठ सोना के होठों से जा मिलता है। वही सोना इस बार देव को खुद से दूर न कर उसकी पीठ पर अपने हाथ ले जा उसे सहलाने लगी, जैसे उसे शांत कर रही हो। वही सोना को खुद से दूर न करता देख देव खुश हो सोना को उतनी ही शिद्दत से चुमने लगा। सोना के निचले होठों से खेलते हुए उसे बार बार होठों में भर चूमे जा रहा था। तभी देव हाथ सोना बैक पर चलते हुए उसकी सूट की डोरी पे आ जाती है, जिसे खींच वह एक झटके में डोरी को खोल देता है, जिसे सोना की कुर्ती ढीली हो जाती है। देव अपने हाथ सोना के होठों से हटा वह उसकी चीन पर रख उन्हें चूमते हुए उसकी सुराहीदार गर्दन पर आ अपने दांतों को गड़ा निशान बन रहा था, जिससे सोना की चीख निकल जाती है। लेकिन देव तुरंत अपने हाथों से सोने के होठों को ढक उसकी चीख को उसके होठों के अंदर ही दबा देता है। देव धीरे धीरे उसके कंधे पर आ वहां पर चुम्मा अपनी निशाना बना सोने की कुर्तियां को उसकी बाजू से किसका खुली हुई बाजूबंद अपने होठों की मोहर देने लगता है। वही सोना भी अब देव में पूरी तरह खोते हुए देव की बालों को अपने हाथों से सहला रही थी। उसकी खत देखकर आगे शर्ट भी चलती हुई उसकी बटन खोल अपने आप देखकर सीने पर चले जाते और वह अपनी मेहंदी लागी हाथों से उन्हें सलाह नहीं लगती है। लेकिन तभी सोना को कुछ महसूस नहीं होता, उसे अपने गर्दन पर देखी भारी गर्म सांस महसूस होती है। तभी देव लड़का आ जाता है, जिसे देख सुन कपड़ा तुरंत देव को संभालती है। लेकिन दीप का भजन ज्यादा होने की वजह से सोना देखा नहीं संभाल पाती, जिस वजह से दोनों फ्लोर पर एक साथ जा गिरते हैं।
190 देव और सोना का रोमांस। तभी देव हाथ सोना बैक पर चलाते हुए उसकी सूट की डोरी पे आ जाती है, जिसे खींच वह एक झटके में डोरी को खोल देता है, जिसे सोना की कुर्ती ढीली हो जाती है। देव अपने हाथ सोना के होठों से हटा वह उसकी चीन पर रख उन्हें चूमते हुए उसकी सुराहीदार गर्दन पर आ अपने दांतों को गड़ा निशान बन रहा था, जिससे सोना की चीख निकल जाती है। लेकिन देव तुरंत अपने हाथों से सोने के होठों को ढक उसकी चीख को उसके होठों के अंदर ही दबा देता है। देव धीरे धीरे उसके कंधे पर आ वहां पर चुंबन दे अपनी निशाना बना। सोना की कुर्तियों को उसकी बाजू से खिसका खुली हुई कंधों पर अपने होठों की मोहर देने लगता है। वही सोना भी अब देव में पूरी तरह खोते हुए देव की बालों में अपने हाथों से सहला रही थी। उसके मेहंदी लगे एक हाथ देव चेस्ट पर आ शर्ट ऊपर चलते हुए उसके शर्ट के बटन को एक एक कर खोल अपने हाथ शर्ट के अंदर ले जा देव के सख्त सीने रख वह अपनी मेहंदी लागी हाथों से उन्हें सहलाने लगती है, जिसे देव और भी ज्यादा रोमांचित हो जाता है। वह सोना की कुर्ती के अंदर कमर पर अपनी पकड़ टाइट कर देता है, जिससे सोना सिसक उठी। आह, आराम से। देव दोबारा से सोना के होठों को अपने होठों में भर अपनी मनमानी करते हुए पूरे 15 मिनट तक सोना के होठों को चूमता है। देव के छोड़ते ही सोना गहरी गहरी सांस ले रही थी। उसके होठ इस वक्त दर्द कर रहे थे। वही सोना के अब दोनों हाथ देव के शर्ट अंदर उसकी मजबूत सख्त कमर पर लिपटे हुए थे। वो देव सीने में समा अपनी सांसों को काबू करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन तभी सोना को कुछ अजीब महसूस होता। उसे अपने गर्दन पर देव की भारी गर्म सांसें महसूस होती है। तभी देव लड़खड़ा जाता है, जिसे देख सोना तुरंत देव को संभालती है, लेकिन देव के वजन ज्यादा होने की वजह से सोना देव को संभाल नहीं पाती, जिस वजह से दोनों फ्लोर पर एक साथ जा गिरते हैं। लेकिन सोना फ्लोर पर गिरती उससे पहले उसे महसूस होता है वह किसी की मजबूत बाहों में है। तभी रूम में एक तेज धम की आवाज़ गूंजती है। उसी के साथ इस वक्त देव नीचे फ्लोर पर गिरा हुआ था, तो वही सोना उसकी बाहों में थी, जिसे देख सोना तुरंत होश में आ घबराते हुए बोली, आपको चोट तो नहीं आई? वही देव जिसकी आंखें नींद और पीने की वजह से बंद हो रही थी, वह अपना चेहरा हाँ और न में हिलाता है, जिसे सोना कंफ्यूज हो जाती है। वह उसके ऊपर से उठने को हो बोली, एक मिनट मुझे चेक करने दीजिए, आपको जरूर चोट आई होगी, मैंने आवाज़ सुनी थी। लेकिन देव उसे पर अपनी पकड़ टाइट करते हुए बोला, नहीं, मुझे इसी तरह तुम्हारे पास रहना है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, तुम मेरे पास इस तरह रहो।
वरना तुम मुझे वैसे भी अपने पास आने नहीं देती। जिसे सुन सोना हैरान हो बोली, लेकिन यहाँ फ्लोर पर आप ऊपर चलिए बैग, आप उसे पर लेट भी जाना और मैं आपकी चोट भी देख लूँगी। जिसे सुन देव अपना चेहरा एक जिद्दी बच्चों के जैसे बना बोला, नहीं नहीं नहीं, मुझे यहीं पर सोना है तुम्हारे साथ, इस ठंडी फ्लोर पर तुम्हारी गरम गरम बॉडी को महसूस करना है। फिर वह अपनी नशीली आंखों से सोना को घूर के देख बोला, और तुम हर बार मुझे ऐसी झूठे झूठे बहाने करती हो और फिर तुम मुझसे दूर हो जाती हो, पर आज मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। इतना कह वो सोना की कमर पर अपनी पकड़ टाइट कर देता है। वो अपनी नशीली आवाज़ में लड़खड़ाते हुए जिद्दी तरीके से बोला, मुझे यही ऐसी ही सोना है, तुम्हारे पास तुम्हें महसूस कर, तुम्हारे करीब हो तुम्हें देखना है। तुम हमेशा मुझे अपने आप से दूर करती हो, लेकिन इस बार मैं तुमसे गुस्सा हो जाऊंगा। इतना कह देव के चेहरे पर गुस्सा आ जाता है। वो अपने गुस्से से लाल चेहरे के साथ पाउट कर सोना को देखा। वही सोना देव को शिकायत और देव का गुस्से से लाल हो चुका क्यूट चेहरा देख उसे देव पर बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा था। एक तो देव बचपन से बहुत ज़्यादा गोरा था, मानो उसकी स्किन किसी लड़की की तरह गोरी हो। ऊपर से आज देव ने ड्रिंक की हुई थी, जिस वजह से उसके गाल ब्लश कर रहे थे। साथ में उसका चेहरा गुस्से से भी कुछ ज़्यादा ही लाल हो और उसके ऊपर से वह ब्राउन सिल्की बाल जो इस वक्त माथे पर लहरा रहे थे, जो उसे और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिख रहा था। जिसे देख सोना देव के एक गालों को पिंच कर दूसरे गालों पर अपने होंठ रख चूम उसे काट लेती है। जिसे देख देव नशे में अपनी आंखें खोल सोना को घूरा बोला, आह क्यूटी पाई, आज तुम जंगली बिल्ली क्यों बनी हो? तुम मेरी क्यूटी पाई नहीं हो। तभी सोना देव को उसी तरह घूरते हुए बोली, आप इतने ज़्यादा क्यूट और हैंडसम क्यों हैं? मुझे आपसे बचपन से ही जलन होती थी। इतना कह वो उसी तरह देव के सीने पर लेट जाती है। वही देव अपनी पकड़ सोना पर कस देता है। तभी सोना उसके सीने में अपना चेहरा रखें अपने हाथ चेस्ट पर चला बोली, आपने आज इतना क्यों पिया? अगर आपने अगली बार से इतना पिया तो फिर सोच ले आपको मैं कभी भी अपने पास नहीं आने दूंगी और किस तो दूर की बात छूने भी नहीं दूंगी। और शादी तो भूल ही जाए, वह भी नहीं करूंगी, एक बेवडा पति कौन चाहेगा। जिसे सुन देव की आंखें नशे में ही बड़ी हो जाती है।
ज़्यादा तो नहीं खुल पाए, लेकिन धुंधला धुंधला देव को दिख रहा था। नहीं ही, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? अब बताए अपने इतना क्यों पिया, वरना मैं यहाँ से उठ आपको अकेला छोड़ चली जाऊंगी और आपकी सासू माँ नहीं मेरी माँ को, मतलब हमारी माँ को बुला कर ले आऊंगी, उनके सामने बताएगा फिर। जिसे सुन देव सोना को कसके पकड़ बोला, नहीं तुम ऐसा नहीं करोगी। फिर वो धीरे से बोला, आज कबीर भाई की बैचलर पार्टी थी तो इसलिए मैंने और उस भाई के चमचे लक्ष्य ने कंपटीशन किया था कि कौन ज़्यादा पी खुद को कंट्रोल कर पता है। जिसे सुन सोना की आंखें छोटी हो जाती है। वो घूरते हुए बोली, तो कौन जीता इस बकवास बेवड़े कंपटीशन में? जिसे सुन देव खुश हो बोला, तुम्हें क्या लगता है कौन जीता होगा? ऑफ कोर्स तुम्हारा हैंडसम सा होने वाला फ्यूचर हस्बैंड I साथ तुम्हारे बच्चों का बाप जीत सकता है। जिसे सुन सोना की आंखें और भी छोटी हो जाती है। वह देव को देख बोली, मुझे साफ दिख रहा है आप खुद को कितना कंट्रोल कर संभाल पा रहे हैं। इतना के वह देव की चेस्ट पर अपने छोटे हाथों का मुक्का बना मारती है, जिसे देख देव हल्का चिखा। उसे दर्द तो नहीं होता लेकिन वह नाटक कर रहा था। जिसे देख सोना घबरा उसे दूर होने की कोशिश करती है, लेकिन देव अपनी पकड़ सोना पर कस बोला, क्या कर रही हो? मैं देख रही थी आपको चोट तो नहीं आई। नहीं, तुम इसी तरह लेटी रहो और अपने होठों से मेरी चेस्ट वाली जगह चुम लो, मुझे उसी तरह आराम मिलेगा। जिसे सुन सोना देव को घूरी, आह क्यूटी पाई, तुमसे मुझे घूर क्यों रही हो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। आह हाँ। जिसे सुन सोना देव के नाटक को देख हल्का मुस्कुरा उसी तरह लेटी हुई देव के खुले चेस्ट पर चूम लेती है, जिसे महसूस कर देव अपनी आंखें बंद कर देता है। एक बार और चूमो, अभी भी दर्द हो रहा। जिसे सुन सोना दोबारा चूमी, एक बार और थोड़ा ऊपर, जिसे सुन सोना उसके चेस्ट के ऊपर हॉट वाली जगह चूमी। कुछ देर बाद उसे देव की गहरी गहरी सांसों की महसूस होती है। तभी सोना थोड़ा देव से दूर हो और अलग होने की कोशिश करती है, लेकिन देव की पकड़ उसी तरह उस पर मजबूत हो जाती है। जिसे देख सोना घूरते हुए देव को देख बोली, कभी नहीं सुधरेंगे। फिर वह बेड से एक ब्लैंकेट ले दोनों को ढक देव के ऊपर आराम से लेट जाती है। उसके चेहरे देव करीब हो आज अजीब सी मुस्कुराहट थी। वही दूसरी तरफ रोही के अपार्टमेंट में रोही एक नज़र घूर के दोनों बाप बेटे को देख रही थी। दोनों बाप बेटे ने इस वक्त से सुबह का वही हल्दी वाला कुर्ता और वाइट पैंट पहना हुआ था। उनके चेहरे पर पीली हल्दी की रंगत थी, जिसमें दोनों बाप बेटी बहुत ही ज़्यादा हैंडसम और क्यूट दिख रहे थे।
दोनों को देख साफ बताया जा सकता था कि ये दोनों बाप बेटे हैं। डीएनए टेस्ट की जरूरत ही नहीं, इन्हें ऐसी देखकर बताया जा सकता था। तभी रौनक अपना मासूम सा चेहरा बना बोला, मम्मा मुझे नाइट सूट चाहिए, मुझे इन कपड़ों में नींद नहीं आएगी। जिसे सुन रोही होश में आई। तभी रोहन भी उसे घूरते हुए देख बोला, और मुझे भी चाहिए। जिसे सुन रूही से घूरते हुए मुंह बना बोली, मेरे पास तुम्हारे कपड़े कहाँ से आएंगे, और तुम मेरी या रीना लड़कियों वाले कपड़े पहनोगे नहीं। जिसे सुन रोहन उसे घूमने लगता है। उसे देख वो अपने दांत पीस बोला, तो फिर तुम्हारे घर में वह लड़का क्या कर रहा था, और उसे अपने हाथों से तो पराठे बना बना खिला सकती हो, मेरे लिए कपड़े नहीं ला सकती। जिसे सुन रोही को कोई फर्क नहीं पड़ता। वह आगे बोली, वह मेरा दोस्त है, मैं उसके लिए करूंगी, और अब तुम्हारे लिए एक ही रास्ता है, यहाँ से जाओ, अगर अपने कपड़े चाहते हो तो अपने घर जाकर पहनो, क्योंकि मैं पराठे की तरह कपड़े बना नहीं सकती, और वैसे भी मेरे सिंगल बेड पर तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। आज हम दोनों माँ बेटे एक दूसरे के साथ सोएंगे। जिसे सुन रोहन के हाथों की मुट्ठी कस जाती है। वो घूर के रोही को देखा, ये औरत उसे यहाँ भागना चाहती है और वह उसे साफ साफ उसके मुंह पर बोल रही है। वह रोही को घूरा जो उसे इग्नोर कर रौनक के लिए कपड़े निकाल रही थी। फिर उस सिंगल साइज बैग को घूर के देखा। तभी रोहन रूम से बाहर चला जाता है। वही रोहन को सच में जाता हुआ देख रोही का चेहरा उतर जाता है। तभी रौनक की आवाज़ से वह होश में आती है। मम्मा अपने पापा को क्यों भगा दिया, आज हमें परफेक्ट फैमिली की तरह साथ में सोते। जिसे सुन रोही हल्का गुस्से से झूंझुला खुद में बुद्ध बुआई, तुम्हारे पापा ही हमारे साथ नहीं रहना चाहते थे, मेरे बोलने के साथ वह खुद ही चले गए, वह चाहते तो वह रह भी सकते थे, ऐसे तो कभी मेरी बात नहीं सुनते थे और आज इतना सुन चले भी गए। तभी रोही का ध्यान दोबारा रौनक की आवाज़ से टूटता है। मम्मी आप बार बार कहाँ खो जाती है। वही रोही रौनक को देखा बोली, देखो बेटा अपने रूम में ज़्यादा जगह नहीं है, तुम्हारे पापा यह नहीं सो सकते थे।